नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। गुजरात के अहमदाबाद में दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम का उद्घाटन हो गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अहमदाबाद में Narendra Modi stadium का उद्घाटन किया। आपको बता दें, Sardar Patel stadium के बजाय अब इस स्टेडियम का नाम Narendra Modi stadium कर दिया गया है, जिसको लेकर अब सियासी बवाल भी शुरू हो गया है। लेकिन इस स्टेडियम के उद्घाटन में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस स्टेडियम का उद्घाटन किया, तो वहीं गृह मंत्री अमित शाह भी उनके साथ मौजूद रहे। और इस स्टेडियम के उद्घाटन के बाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि दरअसल ये बतौर मुख्यमंत्री के तौर पर Narendra Modi ने ये परिकल्पना की थी जो आज पूरी हो रही है। उस वक्त वो गुजरात क्रिकेट संघ के अध्यक्ष थे जब इस cricket stadium की नींव रखी गई थी और ये स्टेडियम पर्यावरण के अनुकूल विकास का एक अतुल्य उदाहरण है। ये राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की ओर से कहा गया है। जाहिर तौर पर जिस तरीके से अहमदाबाद में दुनिया का ये सबसे बड़ा स्टेडियम बनकर तैयार हुआ है, अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है ये स्टेडियम, लेकिन इसके नाम को लेकर अब सियासी बवाल शुरू हो गया है। और इसके साथ ही इस स्टेडियम में एक छोर का नाम Adani पवेलियन एंड और दूसरे छोर का नाम Reliance end रखा गया है, जिसके बाद तमाम जो विपक्षी पार्टियां हैं वो अब सरकार पर निशाना साध रही हैं। राहुल गांधी से लेकर शशि थरूर और हार्दिक पटेल का बयान इसको लेकर सामने आया है। एक बार फिर से केंद्र सरकार और खासतौर पर प्रधानमंत्री Narendra Modi पर लगातार तंज कसा जा रहा है। लेकिन आपको बता दें, ये पहला मौका नहीं है जब किसी राजनेता के नाम पर एक स्टेडियम का नाम रखा गया हो। इससे पहले करीब ऐसे देश में नौ स्टेडियम हैं जिसका नाम जवाहरलाल नेहरू के नाम पर रखा जा चुका है। इसके अलावा इंदिरा गांधी से लेकर राजीव गांधी तक तमाम ऐसे राजनेता हैं Congress पार्टी के जिनके नाम पर स्टेडियम का नाम है या फिर अलग-अलग चीजों का नाम रखा गया है, चाहे वो खेल पुरस्कार हो, उनका नाम भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार हो, या फिर तमाम ऐसे पुरस्कार हैं जिनका नाम राजनेताओं के नाम पर रखा गया है। लेकिन चूंकि Narendra Modi के नाम पर इस दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम का नाम रखा गया है, तो ऐसे में विपक्षी पार्टियां लगातार अब निशाना साध रही है। राहुल गांधी का ट्वीट सामने आया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि सच्चाई अपने आप सामने है, Narendra Modi stadium, Adani end, Reliance end. उसके साथ जय शाह का नाम भी उन्होंने लिखा है कि वो उसके अध्यक्ष हैं वहां बीसीसीआई के। तो इस तरीके से निशाना केंद्र सरकार, Modi सरकार पर साधने की कोशिश राहुल गांधी की ओर से की गई है। इसके अलावा Congress नेता शशि थरूर ने भी इस पर रिएक्ट किया है। उन्होंने अपने Twitter अकाउंट पर लिखा है कि शायद उन्हें एहसास हुआ होगा कि जिस गृह मंत्री के नाम पर यह स्टेडियम था उन्होंने ही इसके मूल संगठन को बैन किया था या शायद ट्रंप की तरह किसी दूसरे राष्ट्राध्यक्ष के लिए एडवांस बुकिंग की गई है। तो इस तरीके से लगातार जो Congress पार्टी के तमाम नेता हैं वो एक के बाद एक Modi सरकार पर तंज कस रहे हैं। इस स्टेडियम के नाम को लेकर हार्दिक पटेल ने भी इसको लेकर ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि दुनिया के सबसे बड़े अहमदाबाद स्थित सरदार पटेल Cricket स्टेडियम का नाम बदलकर Narendra Modi cricket stadium रखा गया है। क्या ये सरदार पटेल का अपमान नहीं है? तो Congress पार्टी को यह भी याद रखना चाहिए कि इस स्टेडियम के उद्घाटन के वक्त अमित शाह ने यह कहा है कि अहमदाबाद को अब भारत खेल राजधानी बनाया जाएगा, जिसके तहत तेईस हजार एकड़ जमीन पर सरदार पटेल स्पोर्ट्स एनक्लेव बनाया जाएगा, जिसमें लगभग 50 खेल होंगे और इसके अंदर केवल Cricket स्टेडियम पीएम के नाम पर है। यानी एक पूरा स्पोर्ट्स एनक्लेव ये बनाया जाएगा जिसमें तमाम अलग-अलग खेलों के अलग-अलग स्पोर्ट्स होंगे, अलग-अलग नाम होंगे। तो इस तरीके से ये पूरी एक कह सकते हैं कि खेल राजधानी अहमदाबाद को बनाने की कोशिश अब केंद्र सरकार की है, जिस दिशा में वो काम कर रही है। इसके अंदर ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम जो कि अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है, ये बनाया गया है। इसके बाद अलग-अलग खेलों के जो अलग-अलग कोर्ट हैं वो इसमें बनाए जाएंगे। इसको लेकर भी लगातार सरकार प्रतिबद्ध है और साफ तौर पर गृह मंत्री अमित शाह की ओर से ये कहा गया है। इसको लेकर आपको बता दें, BJP के नेता भी तमाम तरीके से अब Congress पार्टी पर पलटवार करते नजर आ रहे हैं। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी उसको लेकर ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि राष्ट्रपति जी ने आज 233 एकड़ में बनने वाले सरदार पटेल स्पोर्ट्स एनक्लेव का भूमि पूजन किया है। सभी अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप बनने वाला ये स्पोर्ट्स एनक्लेव देश में खेलों को बढ़ावा देने में मील का पत्थर साबित होगा और भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित करेगा। तो इस स्टेडियम की बेहद जरूरत थी। हालांकि इससे पहले भी भारत में कई स्टेडियम मौजूद हैं, लेकिन भारत में जिस तरीके से ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम बनकर तैयार हुआ है, Narendra Modi देश के प्रधानमंत्री जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे उस वक्त ये उनका सपना था कि इस तरीके से अहमदाबाद के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम बने, जो कि साकार हुआ है, जिसका जिक्र राष्ट्रपति ने भी किया है। लेकिन आज उसका नाम बदलकर Narendra Modi स्टेडियम रखा गया है। लेकिन उसको लेकर अब लगातार जो विपक्ष है, Congress पार्टी खासतौर पर निशाना साध रही है। तो Congress पार्टी शायद ये भूल रही है कि इससे पहले उनके पार्टी के तमाम ऐसे नेता रहे तो उनके नाम पर कई स्पोर्ट्स स्टेडियम हैं, तो वहीं दूसरी ओर कई खेल पुरस्कार ऐसे हैं जो कि राजीव गांधी से लेकर तमाम जो नेता रहे हैं उनके नाम पर हैं। अगर जवाहरलाल नेहरू की बात की जाए तो जवाहरलाल नेहरू के नाम पर देश में नौ स्टेडियम हैं, जिसमें से आठ घरेलू और एक अंतर्राष्ट्रीय मैच जिस पर खेला जा चुका है। उसमें नई Delhi, चेन्नई, कोची, इंदौर, गुवाहाटी, पुणे और गाजियाबाद में ये जो स्पोर्ट्स स्टेडियम है ये जवाहरलाल नेहरू के नाम पर हैं। इसके अलावा आपको पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर भी हैदराबाद में Cricket स्टेडियम का नाम रखा गया है। इसके अलावा पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर भी देश में तीन एरिन हैं, गुवाहाटी, नई Delhi और विजयवाड़ा में। तो तमाम नेताओं के नाम पर पहले भी इस तरीके से स्टेडियम के नाम रखे जा चुके हैं। ये Congress पार्टी को समझने की बेहद जरूरत है, जिस तरीके से वो राजनीति लगातार इसको लेकर खेल रही है और तमाम तरीके से अब कोशिश यही है कि केंद्र सरकार, Modi सरकार पर निशाना साधा जाए, लेकिन Congress पार्टी शायद अपनी गलतियां भूल रही है, जिस तरीके से वो लगातार बयानबाजी देश में कर रही है। इतना ही नहीं, आपको बता दें जिस तरीके से इसमें Adani और ambani दोनों एंड का जिक्र भी राहुल गांधी की ओर से किया गया है, तो जाहिर तौर पर ये दोनों ही जो कारोबारी हैं वे गुजरात से ताल्लुक रखते हैं, तो ऐसे में इन्हें भी इसमें जगह दी गई है, जिसको लेकर लगातार Congress पार्टी पहले से ही बौखलाई हुई है। किसान आंदोलन को लेकर लगातार वो केंद्र सरकार पर यही आरोप शुरू से लगाती आई है कि इन नए कृषि कानूनों के जरिए प्राइवेट सेक्टर को Narendra Modi सरकार बढ़ावा देना चाहती है, Adani और ambani को फायदा पहुंचाना चाहती है, इस वजह से इन नए कृषि कानूनों को लागू किया गया है। तो तमाम तरीके से अब एक के बाद एक आरोप मढ़े जा रहे हैं, लेकिन लगातार BJP के नेता हैं वो भी उनके ट्वीट पर हमला साधते नजर आते हैं, तमाम तरीके से पलटवार सामने आ रहे हैं, फिर चाहे वो जेपी नड्डा का बयान हो या तमाम जो BJP शासित राज्य हैं उनके मुख्यमंत्रियों के बयान हो, जिस तरीके से उन्होंने इस स्टेडियम को लेकर Narendra Modi देश के प्रधानमंत्री और साथ ही गुजरात सरकार को बधाई दी है कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम अब भारत में बना है और अहमदाबाद के अंदर बनकर तैयार हुआ है और आने वाले वक्त में ये पूरा स्पोर्ट्स एनक्लेव बनकर गुज, गुजरात के अहमदाबाद में तैयार हो जाएगा। तो एक पुरजोर कोशिश ये है कि अंतर्राष्ट्रीय जो खेल लगातार विदेशों में चर्चित हैं उसे किस तरीके से भारत में खेलों का जो क्षेत्र है उसे मजबूत किया जाए, इसके लिए लगातार सरकार प्रतिबद्ध है और तमाम राज्यों में भी कोशिश यही है कि वहां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो ताकि जो खेल का क्षेत्र है उसमें भारत बढ़ोतरी कर सके। लगातार खेलों को बढ़ावा देने की कोशिश सरकार की रही है। इस कड़ी में लगातार वो तमाम इन स्टेडियम्स का निर्माण करा रहे हैं और गुजरात के अहमदाबाद में इस Narendra Modi stadium जो बनकर तैयार हुआ है, जाहिर तौर पर आज पहला मैच भारत और इंग्लैंड के बीच इसी स्टेडियम में खेला जा रहा है। तो शुरुआत हो चुकी है और आने वाले वक्त में ये पूरा स्पोर्ट्स एनक्लेव बनकर तैयार हो जाएगा, जिससे भारत में खेलों के क्षेत्र में वृद्धि होगी। लेकिन Congress पार्टी को चूंकि राजनीति करनी है तो ऐसे में वो तंज कसने का कोई मौका नहीं छोड़ती है और यही वजह है कि इन तमाम नेताओं के ट्वीट अब लगातार सरकार पर निशाना साधने के लिए सामने आ रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi को घेरा जा रहा है क्योंकि उनके नाम पर इस दुनिया के सबसे बड़े स्टेडियम का नाम रखा गया है। तो आपको बता दें, जिस तरीके से दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम का उद्घाटन आज अहमदाबाद में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया, लेकिन उसके बाद आ, Adani पवेलियन एंड और Reliance end, ये दो छोर है इस स्टेडियम के जिसका नाम लगातार सामने आ रहा है। इसको लेकर अब न सिर्फ विपक्ष के नेता लगातार निशाना साध रहे हैं, न सिर्फ BJP के नेताओं के ट्वीट इस स्टेडियम को लेकर सामने आ रहे हैं, बल्कि सोशल मीडिया पर भी अलग-अलग लोगों के रिएक्शंस इस पर देखने को मिल रहे हैं। तमाम कुछ लोग ऐसे हैं जो लगातार विपक्ष पर निशाना साध रहे हैं। जिस तरीके से इस स्टेडियम का नाम Narendra Modi stadium रखा गया है और साथ ही इन दो जो एंड हैं उनका नाम Adani और ambani के नाम पर रखा गया है, उसको लेकर विपक्ष पर लगातार निशाना साधा जा रहा है। विपक्ष का मजाक उड़ाने की कोशिश भी लगातार सोशल मीडिया के जरिए लोगों की हो रही है। जिस तरीके से विपक्ष अभी तक Adani और ambani के नाम पर केंद्र सरकार को घेरता आया है, लेकिन इस स्टेडियम में जिस तरीके से ये दो एंड Adani और ambani के नाम पर सामने आए हैं, तो उसके बाद खिल्ली अब Congress पार्टी की भी लोग उड़ाते नजर आ रहे हैं। फिलहाल आपके इस पूरे मामले पर क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।